Hello friends, welcome to study tricks. दोस्तों, इस लेक्चर सीरीज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं chemistry के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जिसमें हम प्लेटफॉर्म यानी कि Rukmani publication की बुक को Discuss करेंगे। फ्रेंड्स, इससे पहले हम यूथ की बुक को कंप्लीट करा रहे थे, तो वो कंप्लीट हो चुकी है। फ्रेंड्स, आप कोई भी ऐसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें साइंस से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये लेक्चर सीरीज़ आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। तो आज हम chemistry का पार्ट नंबर वन Discuss करेंगे। इसके साथ साथ हम बायो के और फिजिक्स के भी पार्ट इसी बुक के प्रोवाइड कराएंगे, मतलब इसी पब्लिकेशन के। तो आप इस चैनल से जुड़े रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का video. तो हमारा पहला क्वेश्चन दिया गया है, अमोनिया के सृजन के काम में आने वाली गैसें हैं। दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर देने से पहले आपको अमोनिया का फॉर्मूला पता होना चाहिए। अमोनिया का फॉर्मूला होता है एन एच थ्री। तो इसमें कौन कौन सा तत्व यूज़ हो रहा है? एक तो नाइट्रोजन, दूसरा हाइड्रोजन। तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन। फ्रेंड्स, अमोनिया का जो औद्योगिक निर्माण होता है उसे हम क्या कहते हैं? मतलब हैबर विधि से अमोनिया का औद्योगिक निर्माण होता है, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। और अमोनिया का जो यूज़ होता है किसमें होता है? रेफ्रिजरेशन में और यूरिया के निर्माण में। तो ये दोनों एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, तो आपको इनको ध्यान रखना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं हाइड्रोजन की। तो हाइड्रोजन की खोज किसने की थी? कैविडियस ने की थी। आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। और हाइड्रोजन को ही क्या कहते हैं? भविष्य का ईंधन। किसे कहते हैं? हाइड्रोजन को। हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक आपको ध्यान रखना है, कौन कौन से होते हैं? प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम। तो ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं, आप इसको ध्यान रखेंगे। हाइड्रोजन में न्यूट्रॉन नहीं होते हैं, इस चीज़ को भी आप ध्यान रखेंगे। और फ्रेंड्स, नाइट्रोजन की खोज किसने की थी, ये भी एग्जाम में पूछ सकते हैं, तो आपको ध्यान रखना है रदरफोर्ड ने। तो आपको इतने सारे पॉइंट ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें हमारा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, पृथ्वी की पपड़ी के विशुद्ध रूप में पाई जाने वाली धातु है। तो कौन सी धातु पाई जाती है? फ्रेंड्स, आपको ध्यान रखना है प्लेटिनम। जो धातु पाई जाती है तो कौन सी पाई जाती है? प्लेटिनम। आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। और सबसे ज़्यादा जो पृथ्वी के तत्व पाए जाते हैं उसे आप ध्यान रखेंगे। ऑक्सीजन पाया जाता है सबसे ज़्यादा कितना? छियालीस पॉइंट आठ परसेंट, इसको आप ध्यान रखेंगे। उसके बाद सिलिकॉन, सिलिकॉन पाया जाता है सत्ताईस पॉइंट बहत्तर परसेंट। उसके बाद एल्युमिनियम की बात आती है तो लगभग आठ पॉइंट एक तीन परसेंट, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। लेकिन विशुद्ध रूप से जो धातु पाई जाती है एल कौन सी पाई जाती है? प्लेटिनम। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, इसको आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जल का शुद्धतम रूप है। फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, जल का शुद्धतम रूप कौन सा होता है? वर्षा का जल। ऑप्शन नंबर इसमें हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। जल का फॉर्मूला होता है एच टू ओ, इसका अणुभार होता है, अणुभार भी आप ध्यान रखें, न्यूमेरिकल में ज़रूरत पड़ती है। तो दो गुणा वन गुणा सोलह, तो कितना हो जाएगा ये? अठारह। तो इसका अणुभार कितना होता है? अठारह। तो आप इसको ध्यान रखेंगे, ऑप्शन नंबर इसमें हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पैरासीटामोल है। तो पैरासीटामोल एक क्या है? एक पीड़ाहर है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। पैरासीटामोल क्या है? एक पीड़ाहर। नेक्स्ट आपको दे रखा है सल्फा ड्रग्स। तो सल्फा ड्रग्स क्या करते हैं? जीवाणुओं को, इनका काम होता है जीवाणुओं को नष्ट करना, और इनका निर्माण किससे होता है? नाइट्रोजन से और सल्फर से। तो आप इसको भी ध्यान रखेंगे। जैसे कि आप ध्यान रखें सल्फिनिलमाइड, सल्फेट डाइफास्जीन, तो ये क्या है? सल्फा ड्रग्स। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। इसमें हमारा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्लारो क्लोरोमाइसेटिन क्या है? तो क्लोरोमाइसेटिन क्या है दोस्तों, आपको बताना है। ये क्या है एक, तो ये क्या है? प्रतिजीवाणुक यानी एंटीबैक्टीरियल। तो आप इसको ध्यान रखेंगे, ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। इसको आप ध्यान रखें। और इसका निर्माण किसमें होता है? जीवाणु एवं कवक से। इसका निर्माण होता है किससे? जीवाणुओं और कवक से। और इसका कार्य क्या होता है? कार्य भी आप ध्यान रखें, ये जीवाणुओं को मारती है या उनके उनके वृद्धि को रोकती है। कौन? प्रतिजीवाणुक यानी एंटीबैक्टीरियल। तो आप इसके कुछ नाम ध्यान रखें, जैसे टेट्रा टेट्रासाइक्लिन टेट्रासाइक्लिन, जेंटामाइसिन, ये क्या है? एंटीबैक्टीरियल। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट आपके सामने दिया गया है एंटीसेप्टिक। एंटीसेप्टिक क्या होता है? एंटीसेप्टिक आपके ये भी जीवाणु को मारता है, इसी की तरह होता है, आप इसको ध्यान रखेंगे। और ये अगर घाव हो जाता है तो उसे भरने में काम आता है। इसका उदाहरण है इथाइल इथाइल आयोफाइड। तो ये क्या होता है? एंटीसेप्टिक। तो आप ये भी ध्यान रखेंगे। इसमें हमारा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वनस्पति घी के औद्योगिक उत्पादन की प्रक्रिया में शामिल है। दोस्तों जो उत्पादन वनस्पति घी की औद्योगिक उत्पादन की प्रक्रिया होती है तो उसमें जो उत्प्रेरक यूज़ होता है, पहले आप उत्प्रेरक को ध्यान रखें, कौन होता है? निकिल। तो आप इसे ध्यान रखेंगे। फ्रेंड्स ये कैसी अभिक्रिया होती है? अपचयन अभिक्रिया होती है। तो आप इसे ध्यान रखें, ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। तो अपचयन अभिक्रिया में क्या होता है? या तो हाइड्रोजन का संयोग होगा या विद्युत ऋणात्मक तत्व तत्व में क्या होगी? वृद्धि होगी। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। फ्रेंड्स उत्प्रेरक के बारे में बता दें, जो निकिल उत्प्रेरक इसमें यूज़ होता है, तो उत्प्रेरक की खोज किसने की थी? बर्जीलियस ने। किसने की थी? बर्जीलियस ने। तो आप इसके बारे में ये पॉइंट ध्यान रखेंगे।
ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रासायनिक रूप से गन्ने की शर्करा। तो रासायनिक रूप से गन्ने की शर्करा क्या होती है, आपको ध्यान रखना है, ये क्या होती है, सुक्रोज। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। तो कार्बोहाइड्रेट के डाइसैकेराइड का टाइप होता है, इसका निर्माण किससे होता है, ग्लूकोज और फ्रक्टोज से। तो आप ये भी ध्यान रखेंगे, इसमें हमारा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ऑक्सीकरण वो प्रक्रिया है जिसमें, तो ऑक्सीकरण में क्या होता है, इलेक्ट्रॉनों की हानि होती है। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे, ऑक्सीजन ऑक्सीजन का एडिशन किया जाता है, तो आप इसको भी ध्यान रखेंगे। इसमें हमारा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, यानी ऑक्सीजन का क्या होता है, संयोग होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाइड्रोजन के कितने समस्थानिक हैं? तो हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं, आपको पता ही होगा। पहला होता है प्रोटियम, तो इसमें कोई भी न्यूट्रॉन नहीं होता है, कोई भी न्यूट्रॉन नहीं होता है। दूसरा होता है हमारा ड्यूटेरियम, ड्यूटेरियम जिसे हम डी से रिप्रेजेंट करते हैं, तो इसी से हमारा क्या बनता है, डी टी ओ, इसी क्या कहते हैं, भारी जल। तो आप इसको ध्यान रखेंगे, ड्यूटेरियम से किसका निर्माण होता है, भारी जल का। और भारी जल का निर्माण कहाँ पर, मतलब यूज़ कहाँ पर होता है, तो परमाणु रिएक्टर में, किसके रूप में, मंदक के रूप में। मंदक के रूप में किसका यूज़ होता है, भारी जल का। तो ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं। तीसरा है वन एच थ्री, इसे लिख सकते हैं one H two, one H three क्या होता है, ट्राइटियम। तो ट्राइटियम क्या होता है, एक रेडियो एक्टिव तत्व होता है। क्या होता है, रेडियो एक्टिव तत्व। रेडियो एक्टिव तत्व क्या होते हैं, जिनके अं-, जिनके अंदर से स्वतः ही अल्फा बीटा किरणें का क्षय होता रहता है। तो इसको आप ध्यान रखेंगे, इसमें हमारा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, तीन। अगला क्वेश्चन है हमारा, श्वसन के लिए समुद्री गोताखोर किस, किसका मिश्रण का उपयोग करते हैं? फ्रेंड्स किसका करते हैं, ऑक्सीजन का और हीलियम का। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। हीलियम क्या एक अक्रिय गैस है जो अठारह ए में मौजूद है आवर्त सारणी के। तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन एंड हीलियम। तो आप इसको ध्यान रखेंगे, ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसी निश्चित तापमान पर संतृप्त विलयन कैसा होता है? दोस्तों किसी निश्चित तापमान पर संतृप्त विलयन कैसा होता है और अधिक ठोस विलय घोलने में असमर्थ। तो इसे आप ध्यान रखेंगे। फ्रेंड संतृप्त विलयन क्या होता है, नहीं घोला जा सकता है इसके अंदर, मतलब और भी, और जो विलय होता है विलय की मात्रा को नहीं घोला जा सकता। असंतृप्त विलय क्या होता है, उसे और अधिक, अधिक मात्रा में उसके अंदर विलय को घोल सकते हैं। तो दो तरह, एक विलयन होता है तो विलयन दो तरह से मिलकर बनता है। विलयन दो तरह, दो चीज़ों से मिलकर बनता है। एक होता है हमारा विलय, दूसरा होता है विलायक। तो जिस चीज़ को हम घोल रहे हैं उसे हम कहते हैं विलय, और जो जिसके अंदर घोल रहे हैं उसे हम कहते हैं विलायक। तो आप इस चीज़ को भी ध्यान रखेंगे। और अगर आप किसी भी विलयन के अंदर आवश्यकता अनुसार चीज़ें घोली हुई हैं तो उसे हम क्या कहते हैं अतिसंतृप्त विलयन या सुपर सैचुरेटेड सॉल्यूशन। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। इसमें हमारा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। और अधिक ठोस विलय घोलने में असमर्थ, यानी उसके अंदर और ठोस नहीं घोल सकते। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, लॉन्ड्री साबुन क्या है? दोस्तों लॉन्ड्री साबुन क्या होता है? तो ये होता है प्राकृतिक स्रोत के उच्चतर यानी हायर वसा अम्लों के सोडियम लवणों का मिश्रण, यानी कॉमन साल्ट का। तो कॉमन साल्ट क्या होता है? एन ए सी एल यानी सोडियम क्लोराइड। तो इन सब का मिश्रण होता है। तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संश्लेषित अपमार्जक यानी डिटर्जेंट्स क्या है? तो संश्लेषित अपमार्जक यानी डिटर्जेंट्स क्या होते हैं? झाग रहित होता है और कठोर जल के साथ क्या करता है? झाग उत्पन्न करता है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा हमारा? एरोमेटिक तथा एलोफेटिक सल्फोनिक अम्लों के सोडियम लवण के मिश्रण। तो ऑप्शन नंबर हमारा इसमें डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अपमार्जक द्वारा कठोर जल के साथ झाग उत्पन्न करने को क्या कारण है? फ्रेंड्स इसका कारण क्या होता है? सल्फोनिक अम्ल के कैल्शियम तथा मैग्नीशियम जल लवण जल में घुलनशील होते हैं। तो कैल्शियम, ये क्या कैल्शियम के, कैल्शियम एंड मैग्नीशियम ये क्या है? आयन है। तो आयनों के साथ कोई भी अपक्षेप नहीं बनाता है। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। अपमर्जक द्वारा कठोर जल के साथ झाग उत्पन्न का कारण क्या है? कैल्शियम प्लस मैग्नीशियम, कैल्शियम और मैग्नीशियम के आयनों के साथ कोई भी अपक्षेप नहीं बनता है। तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। आप इसको ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चूने के जल में लाइम वाटर, लाइम, चूने के जल में लाइम वाटर क्या होता है? तो आपको बताना है चूने के जल में लाइम वाटर क्या होता है। तो ये क्या होता है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। इसको आप ध्यान रखेंगे। इसका फॉर्मूला क्या होता है? C H C A O H का होल टाउ। तो इसी को क्या कहते हैं? Calcium hydroxide. नेक्स्ट होता है हमारा एन ए ओ एच। तो इसे हम क्या कहते हैं? सोडियम हाइड्रोक्साइड। इसी को हम क्या कहते हैं? कास्टिक सोडा। क्या कहते हैं? कास्टिक सोडा। इसका उपयोग किसमें करते हैं? साबुन बनाने और रंग बनाने में हम इसका यूज़ करते हैं। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट सोडियम कार्बोनेट दिया गया है N A two C O three. Next है कैल्शियम का क्लोराइड, तो सी ए सी एल इसका फॉर्मूला होता है। एन सोडियम हाइड्रोक्साइड आपको बता ही चुका हूँ। तो आप इन सब के फॉर्मूले ज़रूर ध्यान रखें। chemistry में नाम देकर डायरेक्ट फॉर्मूले पूछ ले लेते हैं या रासायनिक नाम पूछ लेते हैं, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर इसमें हमारा बी करेक्ट हो जाएगा।
दोस्तों, is video में हमने पंद्रह क्वेश्चन Discuss किए हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरह से हम आपके सामने अच्छे लंबे क्वेश्चन मतलब लंबी वीडियो लेकर आएंगे जिसमें हम ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन Discuss करेंगे। और इसी तरह से हम chemistry, फिजिक्स और बायो के पार्ट्स आपके सामने ले लेकर हाजिर होंगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक और शेयर करते रहें ताकि मुझे मोटिवेशन मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।